जैबहीम मेरा नाम ओमवती है मैं दिल्ली उनिवस्टी से एमफिल कर रही हूं हिंदी विभाग से आज दल्लित साहित्ते के ऊपर जो विचार विमर शर रहे हैं उसमें रज़त रानी मीनु मैम ने जो इस्त्रियों के ऊपर बात रखी है कि इस्त्रियां किस प्रकार दल्लित समाज में भी नजरनमदार किया गया है और जो उनके विचार है और उनके नुभूतियां वो किस तरह समाज में उजागर होके आई हैं वो देखने वाली बात है क्योंकि दल्लित साहित्ते में जो पुरुस साहित्ते लिख रहे हैं वो अपनी तरफ से अपने विचारों को और साथ ही महीलाई जो दलित महीलाई लिखती हैं वो अपने विचार और अपनी संभावनों को प्रसुत करती हैं कि किस तरह से उनका शोषन क्या जा रहा है तो सबसे पहले ये बात कि एक तो हमारे समाज में दलितों की आजादी के ऊपर जो सवाल उठाया गया है इसके साथ दलित महीलाई की अजादी के ऊपर जो सवाल उठाया गया है कि दलित इस्त्रियों की अजादी किस तरह से आज भी उन पर पूर्शों का वर्चस्व है उसको दिखाया बताया गया है उस मुद्धे पर बातचीत की गई है जो महत्तपूर्ण है और दलित साहित्ते की शक्त दे दिये गई है ऐसा लगता है लेकिन अपने व्यक्तिगत रूप में यह देखती हूं कि नहीं अभी भी दलितों को किसी न किसी रूप में रुकावट पैदा करकर उन्हें पीछे की जाने की कोशिश की जा रही है तो निरंतर आगे बढ़ रहा है और आगे बढ़ता रह और कमेंट्स करना बिल्कुल नम पुले